अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो दोस्तों, मैं जुलेखा अरफा zulekhaskitchen.com से। चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सी अमृतसरी फ़िश। पर उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और बराबर में जो बेल आइकन है इसे भी ज़रूर क्लिक कीजिए। ऐसा करने से आपको मेरी रेसिपी सबसे पहले देखने मिलेगी, वो भी फ्री में। और रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। इस रेसिपी के लिए मैंने 500 ग्राम रावस बोनलेस ली है। आप चाहें तो कोई भी मच्छी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके मैं इस तरीके से मीडियम पीसेस कर रही हूँ। ऑब्वियसली एक समान तो शेप आएगा नहीं, तो थोड़े बड़े या छोटे हों कोई बात नहीं। मैं मीडियम पीस कर रही हूँ, आप चाहें तो छोटे भी कर सकते हैं या थोड़े बड़े भी रख सकते हैं। अब मीडियम साइज़ करने के बाद इन्हें बहुत अच्छे से हल्के हाथों से धो लीजिए 2-3 पानी से, और इन्हें नितार कर अब ये एक फ़्रेश बाउल के अंदर मैं डाल देती हूँ। नितारने के बाद बाउल में डाल दें तो नमक डाल दीजिए स्वाद अनुसार और बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको जो मच्छी है उसका पीस दिखा देती हूँ। ये देखिए, इस तरीके से मैंने मीडियम पीस बनाए हैं। हाँ, अब डाल दीजिए आधा या 3/4 छोटा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर, 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और 2 टेबलस्पून भरकर नींबू का रस, और ये है 1 टेबलस्पून बेसन, ये है 1 टेबलस्पून मैदा और ये रहा 1 टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर, 2 छोटा चाय का चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, ये कश्मीरी है, आप अपने स्वाद अनुसार डालिए। 1 छोटा चाय का चम्मच धनिया पाउडर और मैं आधा छोटा चाय का चम्मच अजवाइन डाल रही हूँ। आपको अगर अजवाइन का टेस्ट पसंद आता है तो आप पौना या 1 छोटा चाय का चम्मच डाल सकते हैं, और अगर आपको मेरी तरह मीडियम ही रखना है तो मैंने आधा डाला है, और अगर आपको बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है अजवाइन का टेस्ट तो आप 1/4 टीस्पून डालिएगा। ये सारी चीज़ों को हल्के हाथ से बहुत अच्छे से मिक्स कीजिए। ये देखिए बहुत अच्छे से मिक्स हो गया। मैं इसे मैरिनेट करने के लिए पौना से 1 घंटा साइड पर रख देती हूँ। ढककर आप फ्रिज में रखिएगा। 1 घंटा हो जाए तो तेल को कढ़ाई के अंदर गरम करने फास्ट आंच पर रख दीजिए और ये जो पीसेस हैं मच्छी के, इन्हें फिर से बहुत अच्छे से हल्के हाथ से मिक्स कर लीजिए। ये देखिए कितने परफेक्टली वेल कोटेड है हमारी मच्छी इस समय। जब तेल बहुत अच्छे से गर्म हो जाए तो मीडियम आंच कर दीजिए। अच्छा, अब मैं सबसे पहले एक मच्छी का पीस डाल के देख रही हूँ, क्योंकि नमक चेक करने के लिए, नमक अगर मज़ेदार नहीं होगा ये वाली मच्छी में तो मज़ा नहीं आएगा। तो सबसे पहले मैं एक थोड़ा आसपास मसाला लगा के इसके अंदर इस तरीके से डाल देती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर इसे आगे पीछे पलटते जाइए, मीडियम आंच पर फ्राई कीजिए जब तक ये दोनों साइड से क्रिस्पी नहीं हो जाते और गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते। जब हो जाए तो इन्हें निकाल कर नितार कर टिश्यू पेपर के ऊपर साइड पर रख दीजिए।
और नमक चख लीजिए, अगर नमक कम लगे तो मच्छी के ऊपर डालकर मिक्स कर लीजिए। वैसे मेरी मच्छी का नमक एकदम परफेक्ट है, तो मैं अब डायरेक्टली फ्राइंग स्टार्ट कर देती हूँ। बैचेस के अंदर फ्राई करूँगी और 5 से 6 एट अ टाइम डाल रही हूँ, एक दूसरे में चिटके ना इसके लिए। मीडियम आंच पर फ्राई कीजिए जब तक गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाते और क्रिस्पी नहीं हो जाते तब तक, और इसे उलट पलट बार बार करते रहिए। जब हो जाए तो इन्हें निकाल कर नितार कर टिश्यू पेपर के ऊपर साइड पर रख दीजिए। 1 से 2 पॉइंट शेयर करनी थी। इस रेसिपी में जब हम मैरिनेशन के लिए रखते हैं उसमें बैटर टाइप नहीं होना चाहिए। हमने इसके लिए आपने देखा पानी बिल्कुल भी नहीं डाला है। हमें ये एज अ कोटिंग जैसे चिटक जाए बस मच्छियों को, वो मसाला और सारे इंग्रेडिएंट्स इस कदर चाहिए। ये देखिए कितने मज़ेदार से क्रिस्पी लग रहे हैं हमारी फ़िश अमृतसरी। ये मैं आपको खोल के भी दिखा देती हूँ। ये देखिए माशाल्लाह ब्यूटीफुल तो अंदर से है ही, लेकिन टेस्ट में बेहतरीन लग रही है। और दूसरा इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि मैरिनेशन के लिए आपने कम से कम आधा घंटा रखना ज़रूरी है। ढककर आप फ्रिज में रखिएगा। जैसे मैंने आपसे कहा कि हम पानी बिल्कुल भी नहीं डालते हैं, तो जो आधे घंटे के अंदर जो नमक डाला हुआ है उसका जो पानी छूटता है उससे क्या ना हमारे जब हम फिर से मसाले को मिक्स करते हैं फ्राई करने के टाइम पे, तो उससे इंग्रेडिएंट्स जो है बहुत अच्छे से मिक्स होते हैं और अच्छा वेल कोट हो जाता है। इसी तरीके से मैंने सारी मच्छी को फ्राई कर लिया और नितार कर टिश्यू पेपर के ऊपर साइड पर रख दिया है। अब मैं इसे सर्विंग के लिए एक प्लेट में निकाल रही हूँ और ऊपर से थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंकल कर रही हूँ और थोड़ा सा बारीक कटी हुई कोथमीर डालकर इसे चटनी, हरी चटनी के साथ या फिर टमाटर सॉस के साथ आप सर्व कर सकते हैं। मैं दोनों के साथ सर्व कर रही हूँ। अगर आप मेरी रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। चलिए फिर से हाजिर होंगी एक नई शानदार रेसिपी के साथ। Until then enjoy fish Amritsari.